नमस्कार दोस्तों, मैं prabhat walia आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, हमें आज एक ऐसा टॉपिक पढ़ना है, शायद वो टॉपिक की जानकारी आपको मेरे से भी ज्यादा है। अब आप कहोगे सर आपने शुरुआत की है टॉपिक की और ये बता दिया कि मेरे से भी ज्यादा है। यस, आप में से ऐसे कितने लोग होंगे यार जिन्होंने अंजलि नाम से, नेहा नाम से, सुनीता नाम से अपनी आईडी बना रखी होगी। मतलब सिंपल भाषा में बहुत सारे लड़के लड़कियों के नाम से आईडी बनाकर फीलिंग्स लेते हैं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। और कितनी लड़कियां होगी यार, नाम पूजा है, एंजल के नाम से आईडी बना रखी होगी, देसी रॉक स्टार, गुज्जर बॉय, पता नहीं क्या क्या लिखकर आप अपनी आईडीज बना लेते हो। तो आज हम वैसी ही कुछ चर्चा करने वाले हैं कि हमारे दैनिक जीवन में इस कंप्यूटर का, इस इंटरनेट का, इस सूचना तकनीकी का उपयोग क्या है। फिर हम आगे बढ़कर आप लोगों से और डिटेल में चर्चा करने की कोशिश करेंगे। चलिए बात करते हैं, आज का टॉपिक है जिसे अपन कहते हैं सूचना तकनीकी के अनुप्रयोग। के अनुप्रयोग सिंपल भाषा में ये कह रहे हैं कि जो सूचना तकनीकी है ये हमारे क्या काम आती है भाई। शादी से लेकर तलाक तक, जन्म प्रमाण पत्र से लेकर मृत्यु प्रमाण पत्र तक, रिजल्ट देखने से, फॉर्म भरने से रिजल्ट देखने तक और नकल करने से पकड़े जाने तक ये सूचना तकनीकी काम आ रही है। आज के जमाने में ऐसा कोई काम नहीं है या हम हमारे जीवन की सूचना तकनीकी के बिना कल्पना ही नहीं कर सकते। अगर तीन दिन के लिए इंटरनेट बंद हो जाए तो लोगों का खाना पीना छूट जाए। छोटे बच्चे, गुड़िया है मेरी एक, वो जब तक मोबाइल में कोई कार्टून नहीं देखेगी तब तक खाना ही नहीं खाएगी। इसका मतलब नेट नहीं चलेगा तो कार्टून नहीं आएगा और कार्टून नहीं आएगा तो बेबी खाना नहीं खाएगी। तो मेरे कहने का मतलब, अच्छा मजाक नहीं कर रहा, ये सीरियस बात है। कई लोग तो खाना ही जब खाते जब उसने खा लिया, अब जब तक उससे बात नहीं करेंगे, वीडियो कॉलिंग पर विश्वास नहीं करेंगे, तब तक मतलब है ही नहीं कि खाना खाया। तो कहने का मतलब ऐसा कोई जगह इस समय बचा नहीं है जहां पर हम इसका उपयोग नहीं कर सकते। यानी ऐसे कहते हैं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से हर जगह पर सूचना तकनीकी का इस्तेमाल किया जाता है, इस कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। कोई ऐसी अछूती जगह नहीं है जहां पर हम लोग इस्तेमाल। अच्छा सुनो, आज जो मैं टॉपिक बता रहा हूं ना आपको, ये सूचना तकनीकी अनुप्रयोग, इन टॉपिक्स को हम आ, ऐसा भी कह सकते हैं कि हमारे सूचना तकनीकी के सामाजिक प्रभाव भी है। भाई हम समाज में रहने वाले प्राणी हैं और हम क्या-क्या उसका यूज करते हैं उसी का इंपैक्ट हमारे समाज पर पड़ता है।
आज सबसे पहली शुरुआत करूंगा व्यापार से संबंधित, यानी वास्तव में सूचना तकनीकी का उपयोग हम व्यापार के लिए भी करते हैं। तो सूचना तकनीकी के अनुप्रयोग में सबसे पहला नाम मैंने मेरी तरफ से लिखा है, इसे मैं क्या कहता हूं? ई कॉमर्स कहता हूं। क्या कहता हूं? ई कॉमर्स। अब एक प्रश्न के साथ क्लास की शुरुआत कर देते हैं तो माहौल बन जाएगा। भाई माहौल नहीं बनेगा जब तक पढ़ने में आनंद ही नहीं आएगा। तो माहौल को बनाने के लिए कौन कह रहा हूं, कौन सा सूचना तकनीकी की सेवाएं नहीं है? इसमें से कौन सा सूचना तकनीकी की सेवा नहीं है? ऑप्शन ए कार चलाना, ऑप्शन बी पति खोजना, ऑप्शन सी संपत्ति खरीदना और ऑप्शन डी सब्जी खरीदना। बताओ ऐसी कौन सी चीज है जो सूचना तकनीकी से संभव नहीं है? तो आप सभी लोग जानेंगे और बताएंगे कि सर कार चलाना संभव नहीं है। आने वाले समय टेस्ला की कारें आ रही है तो हो सकता है ये भी पॉसिबल हो जाए, लेकिन फिलहाल इस सवाल का जवाब आपके सामने रखा हुआ है। अच्छा, पहला नाम, पहला अनुप्रयोग है ई कॉमर्स। आप में से कितने ऐसे लोग होंगे भाई जो ऑनलाइन खरीदारी करते हैं? ऑनलाइन खरीदारी क्यों करते हो, इस बात का मुझे आज आप लोग जवाब दो। मन में सोच लो, अच्छी बात है ना, सोचना जरूरी है भाई। तो आप ई कॉमर्स की बात करोगे, ऑनलाइन खरीदारी की बात करोगे, तब आपके मन में बहुत सारे अच्छे अच्छे विचार आएंगे कि सर मैं खरीदा। अच्छा, अभी जब हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो दीपावली का समय, आप में से आधे से ज्यादा लोग दीपावली पर नए ड्रेस या नए कपड़े खरीदने चाह रहे होंगे, तो आप ऑनलाइन कंपनी के किसी भी पोर्टल पर जाओ, वहां से कपड़े खरीद लो, एक दिन पहन के वापस भेज देना, क्या तकलीफ क्या है, कुछ नहीं है। आप चाहो तो नए वाले रख लेना, कोई पुराने घर पड़े वापस भेजना, कोई दिक्कत नहीं है। ऑफलाइन दुकान वाला तो एक मिनट बाद भी वापस नहीं लेगा, मना कर देता है। ऑनलाइन वाला महीनों तक कोई दिक्कत नहीं, आप भेजते रहो, दो दिन बोल दो आज मैं वहां चला गया, तो ये ऑनलाइन का बेनिफिट है, ऑफलाइन में ऐसा नहीं कर सकते। कोई बात नहीं, पर आपको बताने की कोशिश करता हूं। अब हम लोग, मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं, कोर्स बेच रहा हूं, ये भी तो ऑनलाइन मामला है ना।
कहने का मतलब हम आपको ऑनलाइन क्लासेस दे रहे हैं और ऑनलाइन क्लासेस की कहानी क्या है कि आप घर बैठे हमारी कक्षाएं ले रहे हैं, पढ़ रहे हैं, साधारण तरीके से बात कर रहा हूं। तो अब आप इस बात को थोड़ा सा और प्रैक्टिकली अपने पास लेकर चलो। हम क्या बताना चाह रहे हैं कि ऑनलाइन खरीदारी करते समय घर बैठे आप कोई भी वस्तु मंगवा सकते हो, आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता ही नहीं होती है। तो एग्जाम्पल के तौर पे पूरा नाम क्या होता है इसका? इलेक्ट्रॉनिक। अगला वर्ड कौन सा है? कॉमर्स, सॉरी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। क्या कहेंगे परिभाषा में? कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट, ये तीनों शब्द मेरे लिए अभी एक है, की सहायता से वस्तु या सेवाओं का व्यापार। कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट की सहायता से वस्तु या सेवाओं का व्यापार क्या कहलाता है? ई कॉमर्स कहलाता है। वस्तु का व्यापार का मतलब क्या हो? हम जो आपको ऑनलाइन कोर्स दे रहे हैं, इस वाले केस में हम आपको कोई वस्तु नहीं दे रहे हैं, इस वाले केस में हम केवल आपको सर्विस दे रहे हैं। तो जब सर्विस का व्यापार होता है वो भी ई कॉमर्स होता है, और वस्तु का व्यापार होता है वो भी ई कॉमर्स होता है। ठीक है, अब आपको एक छोटा सा सवाल पूछ रहा हूं। कल परसों की बात है, दीपावली की शॉपिंग करने मैं और वो दोनों एक दुकान पर गए। हमें एक प्रेशर कुकर लेना था, तो पेस्ट्रीज का अच्छा आता है मैंने सुना है ना, तो हम वो ले रहे थे। दुकान वाला बोला अट्ठारह सौ रुपये का आएगा। मैडम समझदार है, पढ़ी लिखी है, उसने गूगल पे देखा, किसी ई कॉमर्स साइट पर चली गई, जाकर वहां देखा चौदह सौ चालीस का आ रहा था। दुकान वाले को दिखा दी, देख भैया तेरी दुकान से लेके जाऊंगी घर तक अट्ठारह सौ का दे रहा है, चौदह सौ चालीस का अगला घर दे के जा रहा है, बोल चौदह सौ में दे तो ले लूंगी वरना तो नहीं लूंगी। ये भी ऑनलाइन का फायदा और मेरे चार सौ का चूना उसने बचा दिया। अब ये तो किया उसने, अच्छी बात है, लेकिन जैसे ही बाहर निकले तो वहां पर एक पाव भाजी वाला, पिज्जा वाला खड़ा था, बोल तेरे चार सौ बचा इधर ले चल, वो अट्ठारह सौ पूरे लग गए। तो मतलब <laughs> जनरल बात कर रहा हूं, खरीदारी कैसी करो भैया, खर्चा लगता है उसमें, ऐसा कुछ नहीं है। कई लोग कहते हैं सर ऑनलाइन सस्ता होता, कुछ नहीं होता, जेब से पैसे लगते हैं ना, दुख होता है, कम देने की इच्छा होती है, ऑनलाइन में खाते से कट गए, कोई तकलीफ नहीं है। तो कहने का मतलब आप वस्तु या सेवाओं का कहीं भी व्यापार कर सकते हैं। तो थोड़ा और आगे चलते हैं। अगर मैं कहूं एक व्यक्ति होता है, इसे अपन कहते हैं कस्टमर। कौन कहते हैं? कस्टमर। दूसरा व्यक्ति कौन होता है, इसे अपन कहते हैं कंज्यूमर।
दो व्यक्ति है, पहला कौन सा है कस्टमर, दूसरा कौन सा है कंज्यूमर। कस्टमर को हम प्रैक्टिकली कहते हैं कि कौन होता है ग्राहक, कंज्यूमर कौन होता है उपभोक्ता। कल परसों एक क्लास में पढ़ा रहा था और दो बच्चे लड़ने लग गए, बोलते गुरुजी यार क्या कस्टमर कंज्यूमर होता है, जो व्यक्ति वस्तु खरीदता है वही तो उसे काम में लेता है, एक उपभोक्ता कहां से आ गया, ग्राहक कहां से आ गया। मैंने कहा भाई किसी को गिफ्ट दिया है क्या? बोल हाँ सर खूब दिए हैं। तो पैसे किसके लगे? बोल सर मेरे लगे। काम में किसने लिया? सर जिसको दिया उसने लिया। अब कई बार तो वो भी आगे सप्लाई कर देती है, अब वो आपकी गारंटी नहीं है, आपको तो अपना देना था। तो सुनो, जिसकी जेब से पैसे लगेंगे ना वो ग्राहक होता है, जो उसे काम में लेगा वो कौन होता है? उपभोक्ता। यानी ऐसा व्यक्ति जो वस्तु को क्या करता है, वस्तु को क्या करता है, खरीदता है। वस्तु को क्या करता है, खरीदता है, उसे क्या बोलते हैं? ग्राहक। ये कौन होता है, ये व्यक्ति कौन होता है? वस्तु का क्या करता है, वस्तु का क्या करता है, वस्तु का उपयोग करता है। तो ऐसा व्यक्ति जो किसी वस्तु का उपयोग करता है ना, उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो आप कहोगे सर कंज्यूमर या उपभोक्ता होता है। और जो कोई व्यक्ति जेब से पैसे लगाकर वस्तु को खरीदता है उसे हम क्या कहते हैं? ग्राहक। दो वर्ड हो गए, पहला वर्ड कौन है अगर आप कहें तो एक उपभोक्ता है और दूसरा वर्ड कौन सा है? कंज्यूमर। दोनों का अर्थ आपको समझ आ गया, ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूं। अब सुनिए, इसी आधार पर ई कॉमर्स के प्रकार होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला होता है बी टू बी, दूसरा होता है बी टू सी, तीसरा होता है सी टू सी। ये ई कॉमर्स के प्रकार है। क्या कहूं मैं? ई कॉमर्स के प्रकार। इसे बोलते हैं बिजनेस टू बिजनेस। क्या कहते हैं? Business to business. इसे कहते हैं बिजनेस टू कंज्यूमर या कस्टमर, एक ही बात है। <clears throat> इसे कहते हैं कस्टमर टू कस्टमर। अगर कोई व्यक्ति वस्तु खरीदता है और आगे व्यापार करता है उसे बिजनेस टू बिजनेस कहते हैं। कोई वस्तु खरीदी जाती है और वह व्यक्ति उसे अपने काम में लेता है तो उसे कस्टमर या कंज्यूमर कहते हैं। किसी दूसरे कस्टमर से अपने लिए या किसी और के लिए वस्तु खरीदना कस्टमर टू कस्टमर। इसके लिए ज्यादातर जो वेबसाइट काम आती है उसका नाम क्या है? O L X dot in है। कौन सी वेबसाइट का ज्यादातर यूज करते हैं? O L X dot. पुरानी वस्तुएं बेचना खरीदना, ये ओ एल एक्स पर काम होता है। अब सुनो एक और छोटी सी बात जिसके बाद आगे बढ़ेंगे। अब जो भी ई कॉमर्स कंपनियां हैं।
ई कॉमर्स कंपनियां। कौन कौन सी ई कॉमर्स कंपनियां ज्यादातर हम यूज करते हैं? एक नाम है अलीबाबा, एक नाम है अमेजोन, एक नाम है आजकल नई चली है मीशो, मोसो कह दो, एक है स्नैपडील, एक है <clears throat> फ्लिपकार्ट आदि। ये सभी की सभी क्या है? ई कॉमर्स कंपनी है, जहां से हम ऑनलाइन खरीदारी कर सकते हैं। चलिए आज की क्लास की शुरुआत कहां से हुई थी देखते हैं। सूचना तकनीकी के अनुप्रयोग, या आप कह सकते हो ये इसके सामाजिक प्रभाव भी है, समाज में इसका क्या इस्तेमाल होता है वो अनुप्रयोग भी है, वही प्रभाव होते हैं। तो सबसे पहला e commerce, electronic commerce, online commerce, ऐसा इंटरनेट कॉमर्स, कुछ भी नाम इनके लिए आप यूज कर सकते हो। अगर आप किसी वस्तु या सेवाओं की खरीदारी ऑनलाइन करते हो तो उसे हम ई कॉमर्स के नाम से जानते हैं। फिर आपने ये बताया कि ई कॉमर्स में ग्राहक, एक कस्टमर, एक कंज्यूमर, दो वर्ड होते हैं, दोनों के बारे में हमने यहां थोड़ा सा जान लिया। फिर कहा जो ई कॉमर्स है वो तीन प्रकार का होता है, business to business, business to customer और कस्टमर टू कस्टमर, ठीक है। फिर आपने बताया कि कुछ ई कॉमर्स कंपनियां हैं। देखो दोस्तों, जो हम पढ़ते हैं एग्जाम में वही आ जाए ये हम उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन हर एक प्रश्न की भाषा होती है। मैंने पिछले कुछ समय से अधीनस्थ बोर्ड के खूब सारे पेपर स्टडी किए हैं, जिससे मुझे आइडिया लग रहा है कि बातें बहुत सारी होती जिन्हें आप समझने और जानने की कोशिश करते हो। चलिए यहां से थोड़ा आगे चलते हैं। यहां पर सबसे पहला प्रश्न आज के दिन का, ताकि हम बात कर पाए, कौन सा रिटेल ई कॉमर्स का उदाहरण है? कौन सा रिटेल ई कॉमर्स का उदाहरण है? एक नंबर पे बी टू बी, दो नंबर पे बी टू सी, तीन नंबर पे सी टू सी, चार नंबर पे ऑल ऑफ these. प्रश्न को पढ़िएगा और फिर जवाब देने की सोचिएगा। जब तक प्रश्न को नहीं पढ़ोगे तब तक जवाब का कोई सेंस नहीं बनता है। बताओ इसमें से कौन सा रिटेल ई कॉमर्स का उदाहरण है? एक नंबर पे देखो, क्या बी टू बी रिटेल होता है क्या? रिटेल को हिंदी में क्या कहते हैं सर? तो रिटेल को हिंदी में पता है क्या कहते हैं? खुदरा। क्या कहते हैं? आपने छोटी क्लासेस में जब सामाजिक विज्ञान पढ़ा था सातवीं आठवीं क्लास में, तब आपने जरूर सुना होगा एक थोक व्यापार होता है, एक खुदरा व्यापार होता है, एक फुटकर व्यापार होता है। ज्यादातर लोग, मैं भी शामिल हूं ना, फुटकर व्यापार से ज्यादा खरीदारी करते हैं। हमारे मोहल्ले में मंगल मार्केट लगता है भाई, वहां से सब्जी लेकर आते हैं, फुटकर व्यापार है वो, खुदरा थोक का उससे कोई संबंध नहीं है। अब सुनो, कोई बात नहीं, अब ये बताओ इसका आंसर क्या आएगा? तो इसका आंसर बी टू सी आएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम हमारे लिए कोई वस्तु खरीद रहे हैं या किसी परिवार के लिए खरीद रहे हैं, वो तो बी टू सी होगा, बिजनेस टू कस्टमर या कंज्यूमर होगा। अब कहानी यहां पर क्या बन रही है या बात हम यहां पर क्या समझा रहे हैं कि अगर हम रिटेल की बात करें तो ये जो बिग बाजार, रिलायंस फ्रेश होती है, रिटेल की तो दुकान होती है, यहां से सामान अपन घर के लिए लेकर आते हैं। अगर कोई भी सामान बिजनेस टू बिजनेस के लेकर आते हैं ना, तो हम पता है किससे लेकर आते हैं, थोक से लेकर आते हैं। थोक का मतलब क्या होता है? होल सेल। क्या होता है? <coughs> होल सेल। तो होल सेल है ये वाला, तो ये आपका। अच्छा, इसको हम क्या नाम दें? सी टू सी को, तेरे इस प्यार को हम क्या नाम दें? इसका नाम आप फुटकर दे दो, कोई तकलीफ नहीं है। इसका नाम आप बी टू सी रिटेल दे दो, कोई तकलीफ नहीं। लेकिन यहां से फिर अगर इसको हम रिटेल बोलने लग गए तो फिर बेस्ट मैच होगा नहीं यहां पर, इसलिए फिर हमने इसका आंसर क्या रख लिया है, बी टू सी। सिंपल सा प्रश्न आज के दिन का, इस सेशन का पहला आपने बताया, मैंने मान लिया। चलिए, ई कॉमर्स पहला था, आपने ऑनलाइन सर्विस में ई कॉमर्स का बहुत ज्यादा यूज किया होगा। इसके बाद दूसरे नंबर पे बड़ा प्यारी सर्विस है, बहुत अच्छी सर्विस है, इसे अपन बोलते हैं ई बैंकिंग। अगर आपके एग्जाम में ज्यादा प्रश्न बनेंगे ना तो इसके भी बनने चाहिए। किसकी बात कर रहा हूं मैं? ई बैंकिंग की बात कर रहा हूं। अगर ई बैंकिंग का जिक्र करूं तो वास्तव में सवाल बनाने वाली बातें हैं। कौन सा ई बैंकिंग का नाम नहीं है? कौन सा ई बैंकिंग का नाम नहीं है? एक, इंटरनेट, इधर आ जा भाई, बहुत दूर बैठा है। इंटरनेट बैंकिंग पहला वर्ड है। दूसरा है ऑनलाइन बैंकिंग। अब इनकी हिंदी मत पूछना भाई। तीसरा है प्राइवेट बैंकिंग। अब मैं देख रहा हूं आप कौन से पे तुक्का मारेंगे। Virtual banking.
बताओ इसमें से कौन सा ई बैंकिंग का नाम नहीं है? सर पढ़ाया नहीं है आपने तो कैसे बताएं, कोई बात नहीं भाई, फिर भी तुक्का मार दो, आंसर क्या आएगा? प्राइवेट बैंकिंग ई बैंकिंग का नाम नहीं है। तो ई बैंकिंग को हम किस नाम से जान सकते हैं? तो आप कह सकते हो सर इसे इंटरनेट, इसे इलेक्ट्रॉनिक, इसे वर्चुअल, इसे ऑनलाइन, ये सब इसी के नाम है, बैंकिंग कहते हैं। ई बैंकिंग को हम इतने सारे नाम से जानते हैं, internet banking, electronic banking, virtual banking, online banking, ये सभी के सभी किसके नाम है? इस इंटरनेट बैंकिंग के ही नाम है। ठीक है मेरी बात, आगे चलते हैं, थोड़ी और कहानी बनाते हैं, थोड़ी और बातचीत करते हैं। तो अब इसमें क्या कर सकते हैं हम? बैंक बंद होने के बाद लेन देन, बाद क्या कर सकते हैं? लेन देन कर सकते हैं। बैंक बंद होने के बाद भी इसमें क्या हो सकता है? लेन देन हो सकता है। फिर आप कह सकते हो सभी प्रकार के भुगतान ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कर सकते हैं। सभी प्रकार के बिलों का भुगतान 24 घंटे सातों दिन किया जा सकता है। जितने भी बिल्स है उन सभी बिलों का भुगतान 24 घंटे सातों दिन कर सकते हैं। ठीक है मेरी बात। एक और कहानी इनके साथ जोड़ता हूं। क्या? जब भी आप ऑनलाइन लेन देन करते हो तो आपके मोबाइल पर क्या आता है? ओटीपी आता है। ऑनलाइन लेन देन में आपने ही वो लेन देन किया है, उसकी पहचान करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? ओटीपी का। ओटीपी का मतलब क्या होता है तो आप बता देना, क्या बोलते हैं? वन टाइम, और अगला वर्ड कौन सा है? पासवर्ड। ओटीपी का मतलब क्या होता है? One time password. आप कोई भी ऑनलाइन लेन देन करोगे तो बैंक आपके नंबर पर क्या भेजता है? ओटीपी। उसे हम किस नाम से जानते हैं? वन टाइम पासवर्ड के नाम से जानते हैं। आपकी क्लास में ऐसे कितने लोग होंगे जो अभी सुन रहे हैं मेरी बात को, उन्होंने ऑनलाइन बैंकिंग का इस्तेमाल किया है या ऑनलाइन या मोबाइल बैंकिंग या वर्चुअल बैंकिंग का यूज करते हैं? सर हम भी करते हैं, हम भी करते हैं। तो मुझे बताओ कि इसके उदाहरण क्या-क्या है, कौन-कौन से वॉलेट का हम लोग यूज करते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग में हम एक वर्ड यूज करते हैं, इसे क्या कहते हैं? वॉलेट। देखो एक वॉलेट होता है जिसे हम क्या कहते हैं? पेटीएम। एक <clears throat> वॉलेट होता है जिसे हम क्या कहते हैं?
फोन पे। एक वॉलेट होता है <clears throat> जिसे अपन क्या कहते हैं, गूगल पे नहीं कहते भाई, चिंता मत करो, क्या कहते हैं, अमेज़न पे। एक वॉलेट होता है फ्री चार्ज, एक वॉलेट होता है व्हाट्सएप पे, एक ओला मनी। ये सभी के सभी ऑनलाइन भुगतान के वॉलेट्स हैं। वॉलेट का मतलब क्या है, इनके अंदर पैसा रह सकता है। ये वॉलेट के अलावा अन्य ऐप जो वॉलेट नहीं है पर एप्लीकेशन है। एक पहला <coughs> भीम, थोड़ी देर बाद बात करेंगे। दूसरा गूगल पे। अब आपने गूगल पे को अलग क्यों निकाला, भीम को अलग क्यों निकाला, इसके बारे में आपको अभी बता देता हूं, समझाता हूं। पेटीएम आपके पास है, आप पेटीएम में क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से पैसा ऐड कर सकते हैं, यानी पेटीएम के वॉलेट में पैसा रह सकता है। कोई कैशबैक आएगा वो भी पेटीएम के वॉलेट में आएगा, आप उसे रख सकते हो, आप उसे यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग गूगल पे का इस्तेमाल करते हो तो गूगल पे में पैसे नहीं रहते हैं, आपके खाते में पैसे होते तब भी ट्रांसफर होते हैं। इसका मतलब पैसों का भुगतान करने के लिए गूगल पे या भीम पे किसका इस्तेमाल करता है, पहले भीम के बारे में जानते हैं क्या है भीम, फिर आगे बढ़ेंगे और चर्चा कर लेंगे। ये सारे के सारे वॉलेट्स हैं जिसके माध्यम से ऑनलाइन भुगतान करते हैं। तो आपको एक और बात बोलूं, ऑनलाइन भुगतान के लिए, ऑनलाइन भुगतान के लिए पेमेंट गेटवे का उपयोग होता है। ऑनलाइन भुगतान के लिए किसका उपयोग होता है? पेमेंट गेटवे का। जब भी हम कोई ऑनलाइन भुगतान करते हैं तो हमें एक पेमेंट गेटवे की आवश्यकता होती है जिसके माध्यम से हम क्या करते हैं, ऑनलाइन भुगतान करते हैं। थोड़ा और आगे चलते हैं जिससे कहानी समझ आ जाए। अब सुनो, एक भीम ऐप है। कौन सा ऐप है? भीम ऐप। तो इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। कौन सा ऐप है तो आप बता देना कि कौन सा ऐप है भीम। भीम ऐप सोलह बारह सॉरी <clears throat> तीस बारह दो हजार सोलह, कब की बात कर रहा हूं मैं? तीस बारह दो हजार सोलह को कौन सा ऐप जारी किया गया था? भीम। भीम का मतलब क्या होता है? भारत इंटरफेस फॉर मनी।
अब भारत इंटरफेस फॉर मनी का मतलब क्या है, ये एक बार आप सुन लो। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए भीम ऐप जारी किया था। कब किया था बताओ? तीस बारह दो हजार सोलह को। भीम ऐप का फुल फॉर्म क्या होता है? भारत इंटरफेस फॉर मनी होता है। किसने जारी किया था इसे? इसे जारी किया था नरेंद्र मोदी ने। ठीक है मेरी बात। इसके अलावा एक और चीज जिसके बारे में हमें सुनना है, समझना है, फिर आगे चलेंगे, वो क्या है सुनो। ऑनलाइन भुगतान के लिए, ऑनलाइन भुगतान के लिए काल्पनिक, काल्पनिक को बोलते हैं वर्चुअल खाता संख्या का उपयोग होता है। ऑनलाइन भुगतान के लिए वर्चुअल या काल्पनिक खाता संख्या का उपयोग होता है। अब अगर इसके बारे में थोड़ी बहुत बातचीत करूं तो वो वर्चुअल खाता संख्या क्या होता है तो आप बता देना, उसे क्या कहा जाता है? यूपीआई कहा जाता है। ऑनलाइन भुगतान के लिए वर्चुअल खाता संख्या का उपयोग करते हैं, उसे ही हम किस नाम से जानते हैं? यूपीआई के नाम से जानते हैं। तो यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है आप बता देना, क्या होता है? Unified payment interface. Unified payment interface. UPI को हम किस नाम से जानते हैं तो आप बता देना, यूपीआई का मतलब होता है unified payment interface. Full form बड़ी कॉमन है, आप लोगों से पूछ लेते हैं। अब सुनो, आप किसी भी अकाउंट को लॉगिन करते हो, यूपीआई से कर लो, जनरल तरीके से कर लो, यहां पर आईडी मांगता है, नीचे क्या मांगता है आपसे, पासवर्ड मांगता है, और यहां पर एक और वर्ड होता है जिसे हम कहते हैं कैप्चा। तो ये खाते की सुरक्षित लॉगिन के लिए, लॉगिन के लिए क्या यूज करते हैं? कैप्चा। और कैप्चा हर बार नया होता है। कैप्चा हर बार क्या होता है? नया। यानी ऐसा नहीं है जो पिछली बार कैप्चा आया था वही कैप्चा कोड इस बार यूज होगा। हर बार कैप्चा कोड क्या होता है? नया होता है। अब भाई यूजर आईडी तो आपकी वही रहेगी जो सबसे पहले बैंक ने आपको बना कर दे दी, पासवर्ड वही रहेंगे जो आपने रीसेट किए। अब कोई बंदा पासवर्ड रोजाना तो सेट करता नहीं है भाई, पासवर्ड तो दो तीन चार महीनों से सेट होते हैं, या किसी को पता लग गया जब आप पासवर्ड चेंज करते हो, अगर किसी को पता ही नहीं लगा तो आप पासवर्ड चेंज ही नहीं करते, वही रख लेते हो। तो ये किसी आपकी आईडी को किसी ने हैक कर लिया उसके बाद उसका मिसयूज ना कर पाए, इसके लिए हम उस पर क्या लगा के रखते हैं, पासवर्ड लगा के रखते हैं, ठीक है। और जब भी आप लॉगिन करोगे तो कैप्चा हर बार क्या आएगा, नया आएगा। अब इससे संबंधित कुछ शब्द है जिनका आप रोजाना इस्तेमाल करते हो। एक वर्ड तो है, हम जब पैसा भेजते हैं तो नेफ्ट करते हैं, उसे क्या कहते हैं, एनईएफटी कहते हैं। जब भी हम पैसा भेजते हैं तो हम आरटीजीएस भी कर सकते हैं। देखो ये बैंकिंग सिस्टम की अलग-अलग कंडीशन होती है जिसके अनुसार आप पैसा कम और ज्यादा ट्रांसफर कर सकते हो। बैंक से पैसा ट्रांसफर करते समय हमें इन दो शब्दों का मतलब पता होना चाहिए। पहला शब्द कौन सा, एनईएफटी बोलते हैं नेशनल। देखो इसकी लिमिट होती है, आप एक रुपए से स्टार्ट करके अनलिमिटेड अमाउंट तक एनईएफटी कर सकते हो। एनईएफटी का समय होता है घंटे, दो घंटे, तीन घंटे बाद अगले के खाते में क्रेडिट होती है। एनईएफटी जनरली आप छुट्टी के दिन नहीं कर सकते हैं, उसके अलावा एनईएफटी कर सकते हैं। अगर कर भी देंगे तो तकलीफ नहीं है, अगले दिन उसके खाते में ट्रांसफर होगी। आजकल आईएमपीएस आ गया, इंस्टेंट मनी ट्रांसफर का सिस्टम हम लोग यूज करते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। National electronic fund transfer, NEFT का मतलब क्या होता है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, ये ई बैंकिंग का हिस्सा है, ठीक है मेरी बात। आरटीजीएस का मतलब क्या होता है, रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट। इसमें क्या होता है, ये तो एक से लेकर असीमित जितने आपके खाते में पैसे हैं उतना कर सकते हो। ये दो लाख से असीमित जितने आपके खाते में पैसे उनको कर सकते हो। इनके डे फिक्स होते हैं कि आप इससे इससे ज्यादा इससे कम दिनों पर पैसा नहीं भेज सकते। अब सुनो, आप जिसके खाते में पैसा भेज रहे हो, जिसके खाते में क्या भेजते हो पैसा, उस व्यक्ति को बेनिफिशरी कहते हैं। क्या कहते हैं? आप अगर बैंकिंग के माध्यम से किसी के खाते में पैसे भेज रहे हो तो उससे पहले <coughs> आपको बेनिफिशरी में ऐड करना होता है। बेनिफिशरी में ऐड है तो आप उसे पैसा भेज सकते हो। अब सुनो, जिसने भी ऑनलाइन लेन देन किया है ना, उन्हें इस शब्द के बारे में अच्छे से जानकारी है। जो पहली बार इस शब्द को सुन रहा है तो ये मान लो कि आपका कोई एक्स व्यक्ति कहीं जानकार है, आप डायरेक्ट उसके खाते में पैसा नहीं डाल सकते, पहले बैंक उसकी डिटेल को वेरीफाई करता है। वेरीफाई करने के लिए एक अलग से ऑप्शन आता है बेनिफिशरी का, उसमें उसे ऐड कर लेता है। पेटीएम से भी आप पैसा कहीं ट्रांसफर करते हो तो पेटीएम भी आपको बेनिफिशरी ऐड करने की परमिशन देता है। बेनिफिशरी ऐड करने से क्या फायदा होता है? बेनिफिशरी ऐड करने से आप बैंक डिटेल आपको वेरीफाई कर लेता है, प्लस अगली बार पैसा ट्रांसफर करना हो तो आपको कुछ नहीं करना, वो जैसे मोबाइल नंबर होता है वैसे आपके खाते के साथ जुड़ जाता है और पैसा ट्रांसफर कर देता है। एक और वर्ड, उसके बाद हम ज्यादा आगे बढ़ेंगे। वर्ड क्या है सुनो, आप जब भी ऑनलाइन भुगतान करते हो ना तो आप किसका यूज कर सकते हो? क्रेडिट कार्ड का यूज कर सकते हो, ठीक है। आप ऑनलाइन भुगतान करने के लिए डेबिट कार्ड का भी यूज कर सकते हो। दोनों में अंतर क्या है अभी आज हम बताने की कोशिश करते हैं। एक क्रेडिट कार्ड होता है और दूसरा डेबिट कार्ड होता है। क्रेडिट कार्ड का सीन क्या है, डेबिट कार्ड का सीन क्या है, अभी हम जानने और समझने की कोशिश करते हैं। क्रेडिट कार्ड एक प्लास्टिक का कार्ड होता है, वैसा ही डेबिट कार्ड होता है। बैंक ने मेरा व्यवहार देखा है, भाई भाई का व्यवहार अच्छा है बैंक के साथ, तो बैंक ने कहा लो प्रभात जी आप एक काम करो, ये लो हमारा एक कार्ड ले जाओ, आप दुनिया में कहीं भी चल जाओ, ऑल ओवर वर्ल्ड, ढाई लाख रुपए तक की शॉपिंग कर लो। मैं कहा भाई साहब कर लेंगे, पर पैसे पैसे तो देने पड़ेंगे, लेकिन शॉपिंग कर लो आप, डेढ़ दो महीने बाद आपकी इच्छा हो जाए दे देना, नहीं दोगे तो घर से आके हम ले लें, हम ले लेंगे। लेकिन कहानी क्या है, बताने वाली बात क्या है, अगर आपको ये कहा जाए, ये समझाया जाए कि भाई अगर आप ई बैंकिंग करते हो, क्रेडिट कार्ड का यूज कर रहे हो, तो आपके खाते में पैसे होने की आवश्यकता नहीं है। पैसे आपके खाते में होने की आवश्यकता नहीं है। कब? क्रेडिट कार्ड में। क्यों? क्योंकि क्रेडिट कार्ड में आप पहले खरीदारी कर लें और बाद में क्या कर दे, भुगतान कर दे। तो क्रेडिट कार्ड क्या होता है? पोस्ट पेड, प्रीपेड होता है। क्रेडिट कार्ड क्या होता है? पोस्ट पेड कार्ड होता है। ये क्या होता है? प्रीपेड। खाते में पैसा है तो निकाल लियो भाई साहब, नहीं है तो बैठे रहो, खाते में नहीं है तो नहीं यूज कर पाओगे, सीधी बात है। इसमें खाते में पैसे होने कोई अनिवार्य है, इसमें नहीं है। इसमें पहले खरीदारी फिर भुगतान, इसमें पहले भुगतान फिर खरीदारी।
ठीक है, अब यहां से एक और कहानी सुनो। जैसा क्रेडिट कार्ड होता है ना प्लास्टिक का, वैसा ही डेबिट कार्ड होता है। अरे मुझे बताओ रे, आप में से कितने लोगों का भामाशाह कार्ड बना हुआ है? फटाफट हाथ ऊपर करो जो बैठे हैं सामने। सर मेरा बना हुआ, मेरा। अरे भाई कोई बात नहीं, बना हुआ है मान लेता हूं। अगर <coughs> किसी पुरुष ने हाथ ऊपर कर लिया मतलब गलत है। किसी आदमी का भामाशाह कार्ड बनता ही नहीं है। किसी लड़की ने हाथ ऊपर कर लिया वो भी गलत है, किसी लड़की का भामाशाह कार्ड बनता ही नहीं है। अब कहोगे सर तो फिर आदमी का ही नहीं बनता, लड़की का ही नहीं बनता, तो किसका बनता है? महिलाओं का बनता है। तो महिला क्या होती है समझ आ जाएगा थोड़ी देर में। अब पहली बात तो भामाशाह कार्ड सरकार ने बंद कर दिया, उसकी जगह पर जन आधार कार्ड बना रही है। ठीक है, भामाशाह कार्ड की जमाना चला गया, अब जन आधार कार्ड की कहानी चल रही है। तो अब इसके साथ एक और बात जो आपको मुझे बतानी है वो भी आप कागज पेन पे नोट कर लो। ये केवल विवाहित महिलाओं का बनता है, अविवाहित का नहीं बनता। और विवाहित भी उसका अगर सास के साथ रहती तो नहीं बनेगा, सास के नाम का बनेगा। परिवार में महिला मुखिया के तहत वसुंधरा राजे सिंधिया ने भामाशाह कार्ड बनाया था। गहलोत जी आए, उन्होंने इसे जन आधार कार्ड बनाकर पूरा मामला ही बदल दिया। ठीक है, तो कहानी यहां से समझने वाली हो रही है। चलिए, यहां पर एक क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड होता है, प्लास्टिक लगा, प्लास्टिक का चिप लगा स्मार्ट कार्ड होता है। अब इस कार्ड के नंबर 16 डिजिट के होते हैं, इस कार्ड के नंबर भी 16 डिजिट के होते हैं। अब कार्ड पर 3 डिजिट का, 3 अंकों का सीवीवी नंबर भी लिखा होता है। आप उसे 3 डिजिट के नंबर को सीवीवी भी बोल सकते हो और सीवीसी भी बोल सकते हो। अगर आप उसे सीवीवी बोलते हैं तो आप उसको कहेंगे कार्ड वेरिफिकेशन। अब ये तो दोनों में सेम है सीवीवी, इसमें होता है कोड, इसमें होती है वैल्यू। अगर आपसे पूछे कि बताओ भाई साहब सीवीवी का पूरा नाम, तो क्या बताओगे? Card verification value. अगर पूछे कि सीवीसी का बताओ तो क्या बताओगे? कार्ड वेरिफिकेशन, आगे क्या जोड़ दोगे? कोड। ये क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के साथ जुड़े होते हैं। ई बैंकिंग में हम जैसे ही बैंक बंद हो खुला हो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हम कोई भी लेन देन कर सकते हैं। ई बैंकिंग में किसी भी लेन देन को वेरीफाई करने के लिए हम लोग ओटीपी का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, कि आप उसे यूज करने वाले तो बैंक आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजता है। ई बैंकिंग में बहुत सारी चीजें होती है। चलिए अगर मैं कहूं <clears throat> Y O N O YONO, कौन सी बैंक का एप्लीकेशन है?
Option A SBI, option B BOB, option C Yes Bank, option D none. जो मैं प्रश्न पूछता हूं ना आपको, वो हो सकता है एग्जाम में उल्टे आ गए हो, यानी प्रश्न में ऐसा पूछ लिया गया हो कि बताओ भाई एसबीआई का एप्लीकेशन कौन सा है, तो एसबीआई का एप्लीकेशन कौन सा है, योनो है। अब आपसे यह भी पूछ सकता है कि योनो एप्लीकेशन कौन सी बैंक का एप्लीकेशन है। दोनों बातें एक ही है। हो सकता था वो सीधे मुंह बात करता तो ऐसा पूछ लेता, और थोड़ा सा घुमा फिरा के बात की तो आपसे अलग तरीके से बात कर ली। ऐसे प्रश्न सर्विसेज के रिगार्डिंग हमारे एग्जाम में आते रहते हैं। चलिए एक और प्रश्न, अमेज़न, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, नाम से पता चल जाएगा किस प्रकार की वेबसाइट है। इतना आसान प्रश्न तो आप बता ही देंगे। ई लर्निंग, दूसरा ई बैंकिंग, तीसरा ई कॉमर्स, चौथा नन। बताओ ये किस प्रकार की वेबसाइट या कंपनियां हैं? तो <coughs> सीधी भाषा में बता सकते हो ये सभी के सभी कौन सी कंपनियां हैं, ई कॉमर्स कंपनियां हैं, जिनका हम अलग-अलग तरीके से क्या करते हैं, <coughs> यूज करते हैं। ठीक है, अब अगर सिंपल भाषा में आपको मैं बताऊं तो हमने अभी दो सर्विसेज का जिक्र किया। पहली सर्विस थी ई कॉमर्स और दूसरी सर्विस कौन सी थी, ई बैंकिंग। दोनों को हमने अच्छे से समझा। आप इसे अनुप्रयोग भी कह सकते हैं और इंटरनेट या सूचना तकनीकी की सर्विस कह सकते हैं, इंटरनेट और सूचना तकनीकी के सामाजिक प्रभाव भी कह सकते हैं। ठीक है मेरी बात। अब ई बैंकिंग जब से आया है तो बैंकिंग लेन देन में कमी नहीं आई है, बैंकिंग ट्रांजैक्शन तो बढ़ गए हैं, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन तो ज्यादा है। आज आप किसी भी दुकान पर जाते हैं तो वहां क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर देते हैं। ठीक है, मैं यूपीआई से पेमेंट कर देते हैं। पहले क्या होता था, किसी को भुगतान करने के लिए बैंक जाना कंपलसरी था। अब आप छोटे मोटे भुगतान के लिए बैंक जाते ही नहीं हो, और ज्यादातर बार कंडीशन होती है कि बैंक का जो पैसा रखा होता है वो भी इधर से उधर नहीं होता है, यानी लिक्विड मनी इधर से उधर जाती है, अब फिजिकल मनी नहीं जाती है, कैश पेमेंट इधर से उधर बहुत कम जाता है। ठीक है, चलिए अब तीसरी सर्विस आज के सेशन में बस उसके बारे में चर्चा करेंगे, फिर कल जब नया सेशन होगा तो और आधारभूत बातें आपके साथ करेंगे, ठीक है। देखो यहां पर हम लोगों ने नंबर तीन पर लिया है, नंबर तीन पर लेता हूं मैं ई गवर्नेंस, ई शासन। क्या ले रहा हूं? ई गवर्नेंस या ई शासन। सबसे पहले इस ई गवर्नेंस के लिए मैं कुछ शब्दों का इस्तेमाल यहां पे कर रहा हूं। पहला शब्द है ई मित्र, दूसरा शब्द है ई पुलिस, तीसरा शब्द है ई औषधि, चौथा शब्द है ई शासन, पांचवा शब्द है ई कोर्ट। अगर मैं आपसे बात करूं, एक प्रोग्राम चला था एनईजीपी के तहत। एनईजीपी कब आया था? 2004 में। इस सारे के सारे शब्द चले थे। क्या होता है इसका पूरा नाम? नेशनल ई गवर्नेंस प्लान। ये जो एनईजीपी आया था इसके तहत ये सारे शब्द मार्केट में आए थे। पहला ई पुलिस, ई औषधि, ई शासन, ई कोर्ट, और भी बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जहां पर ई बने हुए हैं। लेकिन मैं पहले आपको ई शासन के बारे में थोड़ी बहुत बातें बताता हूं। इस समय राज्य सरकार पारदर्शिता के लिए, आम नागरिक तक अच्छी पहुंच के लिए इस शब्द का इस्तेमाल करती है। ई शासन मतलब ई गवर्नेंस। तो इससे क्या हो रहा है? सरकार व उसके विभाग, सरकार व उसके विभाग इंटरनेट की सहायता से जुड़े। एक पहला वर्ड पारदर्शिता, ये सबसे पहला वर्ड है। दूसरा, आम नागरिक तक पहुंच। तीसरा, भ्रष्टाचार में कमी। इस ई गवर्नेंस के लाभ है, ई गवर्नेंस की विशेषता है। पहला, सरकार और उसके विभाग अगर इंटरनेट की सहायता से आपस में जुड़े हैं और शासन करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है तो उसे हम ई शासन कहते हैं, ई गवर्नेंस कहते हैं। इसका फायदा है कि एक तो आप कोई भी चीज ऑनलाइन होगी तो पारदर्शिता के चांस बढ़ जाते हैं। जैसे अपन कोई ऑफलाइन फॉर्म भरते हैं तो ऑफलाइन वाले फॉर्म में क्या होता है कि कोई व्यक्ति बाद में या पहले भी जमा करा सकता है। ऑनलाइन में क्या होता है, एक बार पोर्टल बना था और पोर्टल बंद हो गया तो अब ऑनलाइन का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं रहता है। इसका मतलब साधारण भाषा में बोल रहे हैं कि सरकार अगर इंटरनेट या कंप्यूटर के माध्यम से अपने विभागों को जोड़ लेती है और फिर शासन करती है, इसे ई शासन के नाम जानते हैं। इसी कड़ी में सरकार ने ई मित्र वर्ड यूज किया है, ई पुलिस किया, ई औषधि, ई शासन, ई कोर्ट, और एक और आप वर्ड ऐड कर लें जिसे हम क्या कहते हैं, संपर्क पोर्टल। मुझे ये पोर्टल बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने अलग कलर में नाम लिखा है, राजस्थान के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग DOIT, ठीक है, department of information and technology, उस विभाग ने इन शब्दों का यूज किया। लगभग बात है 2006 की। कब की बात है? 2006 में क्या आ गया था, हमारे ई मित्रा सेवा का प्रारंभ हो गया था। अगर मैं कहूं कि संपर्क पोर्टल, तो लगभग कब की बात है, 2014 में संपर्क पोर्टल की शुरुआत हो गई थी। अब अगर एक और वर्ड आप राजस्थान सरकार के संबंध में है तो एक एसएसओ आईडी भी बना हुआ है। अभी थोड़ा बहुत इनके बारे में हम चर्चा करने की कोशिश करते हैं। तो राजस्थान में या सरकार के बारे में हम बात करें तो ई गवर्नेंस एक महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट है, विभाग है, इसमें हम सरकार ई शासन करती है। मतलब सिंपल भाषा में हम ये समझा देते हैं कि सरकार अगर शासन करने के लिए अपने विभागों को कंप्यूटर या इंटरनेट के माध्यम से जोड़ रही है, उसे हम ई गवर्नेंस कहते हैं। ठीक है, अब आपने यहां पर कुछ शब्दों को देखा है, जैसे ई पुलिस, पुलिस का हर काम पुलिस मित्र के रूप में हो रहा है, ऑनलाइन एफआईआर का पूरा सिस्टम कर दिया, औषधि या कोई दवाई भी आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं, ई शासन यूज कर लिया। कोर्ट भी आजकल सुनवाई करते हैं, वीडियो कॉलिंग के माध्यम से सुन रहे हैं। संपर्क पोर्टल, सरकार के कर्मचारियों की शिकायत के लिए राजस्थान सरकार ने इसे लगा रखा है। एक वर्ड पहला मैं ऐड करता हूं, इसे हम क्या कहते हैं, ई मित्र। प्रैक्टिकली ई मित्र के ब्रैकेट में 2006 लिख रहा हूं मैं, ठीक है। इसे बोलते हैं इंटरनेट मित्र। क्या बोलते हैं? इंटरनेट मित्र। अब जो सरकारी सर्विसेज होती है, सरकारी सेवाएं होती या सुविधाएं होती है।
एक एप्लीकेशन है या फिर क्या है, पोर्टल है। एप्लीकेशन का मतलब आप एंड्रॉइड या विंडोज में ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, पोर्टल का मतलब वेबसाइट यूज करके कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका काम क्या है? इसका काम है सरकार की सुविधाओं को आम नागरिक तक पहुंचाना। जो भी सरकार की सुविधा है उसे आम नागरिक तक पहुंचाने के लिए हम किसका यूज करते हैं? इस ई मित्रा का यूज करते हैं। जो भी सरकार की सर्विस है उसे आम नागरिक तक पहुंचा दो, मतलब आप किसका यूज करके ऐसा कर सकते हैं, तो आप ई मित्रा सर्विसेज का यूज करके ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। ई मित्र को दो नाम से जानते हैं, एक होता है जनमित्र, क्या होता है? जनमित्र। एक होता है लोकमित्र। एक कौन था? जनमित्र, दूसरा कौन सा है? लोकमित्र। ये ग्रामीण क्षेत्र में इसे हम जनमित्र के नाम से जानते हैं और जहां पर शहरी क्षेत्र होता है वहां पर इसे हम लोकमित्र के नाम से जानते हैं। ई मित्रा के दो नाम है, एक जनमित्र है और दूसरा कौन सा है? लोकमित्र। भाई मजाक नहीं कर रहा, सीरियस बात है। शादी से लेकर तलाक तक ई मित्र से ही होते हैं, मतलब ई मित्र से तलाक होते नहीं है, हो गए कहीं दूसरे कारण से। थोड़े दिन पहले अखबार में खबर आई थी, आपने पढ़ी नहीं पढ़ी मुझे नहीं पता, पति और पत्नी आपस में नाम बदलकर बातचीत करते थे। फिर दोनों ने चैटिंग की आराम से बढ़िया तरीके से, फिर प्रोग्राम हुआ कि पार्क में मिलना है। जब दोनों मिलने पहुंचे तो पता चला मैं तो इससे ही बात कर रहा था। तो कहने का मतलब फिर उनका क्या हुआ, या तो तलाक हो गया होगा या फिर पक्के कागजात बन रहे होंगे भी पसंद तो मैं ही थी, नाम बदल लिया तो नाम वही रख लिया होगा उन्होंने, तो वो अलग ही स्टोरी है। लेकिन बात करते हैं प्रमाणित करना है किस चीज को, तो अब आजकल आपको सरकार की सुविधाओं के लिए ई मित्र का उपयोग करना ही करना होता है। मैंने आपको क्या कहा था कि पंजाब सरकार का मुख्यमंत्री सरकार बनने के बाद जोर जोर से चिल्लाता था कि मैंने ये हेल्पलाइन चालू की है, भ्रष्टाचार रुक जाएगा। अरे भाई रुक, हम राजस्थान के हैं, 2014 से मामला चल रहा है। मैंने एक बार गांव में एक शिकायत कर दी किसी की, कहां पर होती है शिकायत? एक पोर्टल है, जैसे अपन क्या कहते हैं, संपर्क पोर्टल, 181 नंबर है इसके। कई बार पूछ लेते हैं कि संपर्क पोर्टल क्या है, उसके नंबर क्या है, तो आप बता देना 181। अब यहां से मैं आपको क्या समझा रहा हूं वो समझो। राज्य सरकार के विभागों व कर्मचारियों की शिकायत के लिए। किसी भी विभाग की या किसी भी कर्मचारी की शिकायत करनी, उसके लिए पोर्टल बना हुआ है। पूरा का पूरा पोर्टल मुख्यमंत्री कार्यालय से मॉनिटर होता है। मुख्यमंत्री कार्यालय से क्या होता है? देखरेख होती है। यानी अगर पूछे कि संपर्क पोर्टल को कौन मॉनिटर करता है तो आप कह दीजिएगा मुख्यमंत्री कार्यालय से मॉनिटर होता है। 24 से 48 घंटे में आपकी शिकायत पर ध्यान दिया जाता है। आपने क्या शिकायत की है वो 24 से 48 घंटे में पता चल जाएगी। आप में से कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने संपर्क पोर्टल का यूज किया है, बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है तो गांव में कोई कमी है, कोई सरकारी कर्मचारी समय पे नहीं आ रहा, कई स्कूल टीचर राजनीति करते हैं, कई स्कूल टीचर बाहर घूमते रहते हैं, स्कूल आते ही नहीं, आप उनकी शिकायत कर सकते हो। कुछ नहीं करना, वन एट वन पे कॉल कर दो कि हमारे स्कूल का टीचर सरपंच का चुनाव में भागीदारी कर रहा है, भाई साहब सब सस्पेंड हो जाएगा, जा ही नहीं पाएगा, ठीक है। और ग्राम सेवक जो है, पहला मतलब प्रशासनिक अधिकारी होता है गांव में, तो ग्राम सेवक की शादी है, उसके घर में किसी की डेथ हो गई, फिर भी उसे संपर्क पोर्टल चलाना ही पड़ेगा। शिकायतों को देखकर आगे फॉरवर्ड करना, उन पर रिप्लाई देना, पहली प्राथमिकता में ग्राम सेवक का रोल आता है। आगे और चलते जाते हैं, उनकी कहानी आगे बनाएंगे। चलो एक और नाम, उसके बाद आगे चलते हैं। क्या लिखा है? S S O I D. क्या बोलते हैं? Single sign on. अब जितनी भी भर्ती आती है, ठीक है, जितने भी क्या आते हैं, विज्ञापन आते हैं सरकार के, तो इस पे सिंगल विंडो बना दिया। राजस्थान का जो भी नागरिक है, एक और फायदा, बार बार डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं। आपने कौन सा एग्जाम दिया था, कितने नंबर लेकर आए थे, वो सारी जानकारी इसके पास रहेगी। आपको बार बार कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना, ये करना, वो करना लफड़ा नहीं होता है। सिंपल तरीके से आप एस एस ओ I D का यूज करो, इस पर सारी जानकारी आपकी क्या रहेगी, सुरक्षित रहेगी, सेव रहेगी। एक और छोट-, <coughs> छोटी सी बात जिसे भी लिख लेते हैं कि राज्य सरकार की कुछ सर्विसेज है जिनको मैं ऐड कर रहा हूं, क्योंकि राजस्थान का एग्जाम है, कई बार उनके बारे में बात कर लेते हैं। एक वर्ड और है राजधरा।
कौन सा वर्ड है? राजधरा। एक और वर्ड है जिसे अपन कहते हैं राजमेघ। ये दो और पढ़ लेते हैं। फिर आज ई कोर्ट, ई गवर्नेंस, ई शासन, संपर्क पोर्टल, एस एस को यहीं पे रोक देंगे। ये भी एक हमारे इंटरनेट की सर्विस या सूचना तकनीकी के सामाजिक प्रभाव में हमने शामिल किया। राजधरा का मतलब क्या है? क्या आप गूगल मैप यूज करते हैं क्या? यस सर, गूगल मैप हर एक लोकेशन को बताता है, लेकिन राजधरा क्या है? आपका लोकल जीपीएस है। क्या है? लोकल जीपीएस। क्या बोलते हैं? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। अब ये क्या करता है? आपकी लोकेशन को बताता है। इसको बताता है लोकेशन। राज में क्या है? राजस्थान का क्लाउड स्टोरेज है। आप इसे भी यूज कर सकते हो। इस सरकार के जितने भी विभाग हैं वो कहां पर है, ऐतिहासिक स्थल कहां पर है, उसके लिए हम किसका यूज करते हैं? जीपीएस का यूज करते हैं। जीपीएस कौन से वाला? राजधरा। गूगल मैप अलग से आपको इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं है, आप यहीं से देखकर उसका काम कर सकते हैं। राजमेघ जैसे आई क्लाउड, गूगल ड्राइव होता है, गूगल फोटोज होती है, वैसे ही राजस्थान में ये राजमेघ शब्द का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। आज के सेशन में दोस्तों इतना ही। अगले सेशन में और सर्विसेज के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।